तो दोस्तों अगर आप भी अपने Control Center में कुछ तरीके से MusicControlBar enable करना चाहते हो तो वो भी आप इजीली आप कर सकते हो। पहले ये पॉसिबल नहीं होता था, कुछ डिवाइस में वर्क करता था, कुछ में नहीं करता था, लेकिन अब ज़्यादातर डिवाइस में आप इसे इनेबल कर सकते हो। और दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा और कूल फीचर है और देखने में भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगता है और जो आपका फ़ोन है उसको प्रीमियम फील देता है। तो आज मैं आपको बताऊँगा आप किस तरीके से किसी भी Xiaomi के डिवाइस में से इनेबल कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको सारी इसकी जानकारी दूंगा स्टेप बाय स्टेप, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर ऐसी वीडियोज़ अगर आपको tips and tricks की चाहिए MIUI से रिलेटेड तो, और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। तो अभी दोस्तों मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप ये म्यूजिक सेंटर जो है इसे इनेबल कर सकते हो और साथ ही में इसका पूरा यूज किस तरीके से करना है वो भी आपको बताऊंगा। तो अभी आप देख सकते हो ये है मेरा कंट्रोल बार मतलब Control Center, और यहाँ पर आपको मी स्मार्ट हब का ऑप्शन मिलेगा जिस पर जैसे ही टैप करोगे तो यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है म्यूजिक कंट्रोल का, और यहाँ से दोस्तों आप इजीली म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हो। देख सकते हो अभी म्यूजिक प्ले है और यहाँ से आप इजीली इसकी वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हो और कोई भी म्यूजिक आप यहाँ पर फॉरवर्ड या फिर यहाँ पर कोई भी आगे पीछे म्यूजिक भी कर सकते हो। इजीली यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हो सारा का सारा म्यूजिक। आपको यहाँ पर म्यूजिक ऐप में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नीचे की तरफ आपको अपने डिवाइस का नेम भी शो होता है। तो इसे किस तरीके से इनेबल करना है वो आपको बताऊंगा। और यहाँ पर दोस्तों आप इस, इसके साथ ही आपको बहुत सारे नए फीचर भी देखने को मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन को कास्ट करना चाहते हैं तो ईजिली आप दोस्तों यहाँ से स्क्रीन कास्ट कर सकते हैं। देख सकते हो आप अपने टीवी या फिर टैबलेट और कंप्यूटर से ईजिली कनेक्ट हो सकते हैं इस वाले ऑप्शन के थ्रू। और ऐसे ही बहुत सारे और ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं ये मी स्मार्ट हब में, क्योंकि यहाँ पर जो Xiaomi है वो अपना खुद का इकोसिस्टम बना रही है कुछ iOS की जैसे, जिससे कि आप एक डिवाइस से ही सारे डिवाइस को कंट्रोल कर सकते हो, फाइल को ईजिली शेयर कर सकते हो। तो चलिए इसे किस तरीके से इनेबल करना है वो आपको मैं इस वीडियो में बता देता हूँ। तो अभी आप डेमो तो देख ही सकते हो कि किस तरीके से ये म्यूजिक बार काम करने वाला है। पहले दोस्तों आपको यहीं पर देखने को मिलता था, लेकिन अभी यहाँ ने कंबाइन जो है कंबाइन कर दिया है मी स्मार्ट हब के अंदर, और हो सकता है इसे अलग से भी आपको टॉगल देखने को मिले, लेकिन अभी ये दोस्तों मी स्मार्ट हब के अंदर यहाँ पर इनेबल हुआ है और काफ़ी अच्छा लगता है। जैसे ही आप यहाँ पर पहुँचोगे आपको सारे जो मी स्मार्ट हब है उससे रिलेटेड सारे ऑप्शन आपको एक ही जगह पर मिल जाते हैं। यहीं से आप इजीली म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं, अपनी स्क्रीन को कास्ट कर सकते हैं, और जितने भी ऑप्शन आएंगे वो यहीं पर ऐड हो जाएंगे। आप देख सकते हो इंटरफेस। तो इसे इनेबल करने के लिए दोस्तों आपको कुछ फाइल्स की ज़रूरत पड़ेगी, और दोनों फाइल्स को जो मैंने अपना लिंक दिया है आपको जो डिस्क्रिप्शन तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, उस पर जैसे ही टैप करोगे तो आपको इस तरीके से स्क्रीन नज़र आ जाएगी। और यहाँ पर मैं जितने भी ऐप्स आपको देता हूँ सबका फोल्डर नज़र आ रहा होगा। तो यहाँ पर दोस्तों हमें MIUI 13 14 music bar, यहाँ से इस पर जैसे ही टैप करोगे यहाँ पर आपको दो एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगी। एक है म्यूजिक जो है MIUI plus beta और दूसरा है कास्ट ऐप का। तो ये जो दोनों ऐप है आपको यहाँ से डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल करना है। अब यहाँ पर आपको डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होता है तो आप लोग इजीली मेरे telegram group या channel को ज्वाइन करो, वहाँ पर मैं डायरेक्ट APK share करता हूँ। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको लिंक के थ्रू करना है तो आप लिंक के थ्रू कर लो या फिर मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो। यहाँ पर देखो मैंने टेलीग्राम पर भी शेयर करके रखी हुई है और टेलीग्राम आप डायरेक्ट एक क्लिक में डाउनलोड कर सकते हो, ये दोनों चीज़ देख सकते हो। तो यहाँ से आप डाउनलोड करना, डाउनलोड करने के बाद दोनों को यहाँ पर आप लोगों को करना क्या है, डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है। तो आपको मैं बता देता हूँ पहले, तो आपको मैं बता देता हूँ और दोनों का डाटा क्लियर करके बताता हूँ कि आप जब फर्स्ट टाइम इसे इंस्टॉल करोगे तो ये किस तरीके से शो होने वाला है। तो अभी दोस्तों मैंने दोनों ऐप्स का जो डाटा है वो क्लियर कर दिया है और अब आपको करना क्या है, जब आप दोनों APK को इंस्टॉल कर लोगे तो आपको सबसे पहले सेटिंग्स में जाना होगा और सेटिंग्स में जाने के बाद आपको नोटिफिकेशन एंड Control Center में जाना है। यहाँ पर सबसे पहले तो आपको न्यू वाला Control Center को यहाँ पर चूज़ कर लेना है। अगर आप ओल्ड का यूज करते हैं तो सिंपल आपको न्यू को चूज़ करना है। इसके बाद दोस्तों सिंपल आप नीचे जाओगे तो आपको एडिशनल कार्ड का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर टैप करना है और यहाँ पर मी स्मार्ट हब या स्मार्ट होम, ये दोनों को आप यहाँ पर एक को अन जो है बंद कर सकते हो, स्मार्ट होम को आप लोग मी स्मार्ट हब को इसे ऑन कर देना है। जैसे ही ऑन करोगे ना तो आप अपने Control Center में आओगे तो यहाँ पर आपको मी स्मार्ट हब का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कुछ इस तरीके से। अगर आप दोनों को यहाँ पर इनेबल करते हो, जैसे कि हम चलते हैं तो यहाँ पर देखो एडिशनल कार्ड जैसे ही मैं दूसरा वाला ओपन करूँगा तो ये हमें कुछ इस तरीके से शो करता है स्क्वायर शेप में। लेकिन अगर आप एक को बंद करके रखते हो तो ये कुछ इस तरीके से पिल टाइप का नज़र आएगा। तो आप दोनों में से कोई भी टाइप का रखो, ठीक है, जो भी रखना चाहते हो वो रख सकते हो। तो यहाँ पर हम जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही क्लिक करेंगे ये टर्म एंड कंडीशन है, इसको आपको यहाँ पर एग्री करना पड़ेगा और यहाँ पर सेटिंग्स में से आपको परमिशन देना पड़ेगा इसे लोकेशन की। अब मुझे पता नहीं ये दोस्तों लोकेशन की परमिशन इसको क्यों चाहिए, तो आप लोग यहाँ पर लोकेशन परमिशन देना और लोकेशन के साथ आपको यहाँ पर फाइल एंड मीडिया का परमिशन देना पड़ेगा। ये दोनों पर परमिशन देना ज़रूरी है। और फिर इसके बाद हम दोबारा से ट्राई करेंगे तो देख सकते हो दोनों परमिशन यहाँ पर मैंने दे दी है और जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये इस तरीके से आपको शो हो जाएगा। Welcome to Mi smart hub यहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा। आप इसके बारे में और जानना चाहते हैं सिंपल स्वाइप स्वाइप करना है आपको। यहाँ पर ऑडियो प्लेबैक का ऑप्शन मिलेगा जिसे हम MusicControlBar बोल रहे हैं, तो ये यहाँ पर आपको प्लेबैक का ऑप्शन मिल जाएगा। और ये ब्लूटूथ के थ्रू भी जो है आप कंट्रोल कर सकते हो, ब्लूटूथ से कनेक्ट भी कर सकते हो। तो ये सब ऑप्शन यहाँ पर को ईजिली देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको मिरर स्क्रीन का ऑप्शन इसी में देखने को मिलेगा और इसके बाद इसमें आपको देखने को मिलेगा दोस्तों क्विक स्विच का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है इसमें। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि Xiaomi अपने इकोसिस्टम पर काम कर रहा है और यहाँ पर आप ऐप्स भी आप शेयर कर पाओगे। तो ये सब चीज़ें ना आपको बहुत जल्द यहाँ पर, जो अभी बीटा फेज में है लेकिन बहुत जल्द आपको स्टेबल ये सब देखने को मिलेंगी अपने Xiaomi devices के अंदर। ये सब मतलब सारे के सारे डिवाइस को कंबाइन करने का एक काम कर रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हो। आपके पास स्मार्ट स्मार्ट टीवी है या फिर आपके पास टैबलेट है, लैपटॉप है, कंप्यूटर, ये सब आप एक साथ कनेक्ट कर पाओगे आपके फ़ोन के साथ।
तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा फीचर। देखते हैं आगे किस तरीके के फीचर्स और देखने को मिलेंगे हमें मी स्मार्ट हब के अंदर। इसके बाद सिंपल आपको स्टार्ट बटन पर क्लिक करना है और आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। तो यहाँ पर जैसे ही आएगी दोस्तों, यहाँ पर आप कोई भी सॉन्ग प्ले करोगे वो इस तरीके से आपको शो हो जाएगा। फर्स्ट टाइम हो सकता है आपको यहाँ पर कुछ भी शो ना हो, तो आपको सिंपल अपने म्यूजिक ऐप में जाना है और यहाँ से कोई भी सॉन्ग प्ले कर देना है। तो अभी देख सकते हो ये यहाँ पर सॉन्ग प्ले है और जैसे ही आप सॉन्ग प्ले करोगे इसके बाद आप अपने Control Center में जाओगे तो ये आपको यहाँ पर Control Center में म्यूजिक जो कंट्रोल है यहाँ पर इसमें आप यहाँ से फिर कोई भी सॉन्ग को यहाँ पर कंट्रोल कर पाओगे। तो इस तरीके से दोस्तों काम करता है। आप लोगों को ये फीचर इनेबल करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो आप लोग कमेंट कर सकते हो। अदरवाइज या दोस्तों आप मेरे telegram group को भी ज्वाइन कर सकते हो और telegram group को ज्वाइन करोगे तो यहाँ पर आपको सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन मिल जाता है। आप लोगों को भी यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम का सॉल्यूशन पता हो तो वो आप दूसरों के साथ शेयर कर सकते हो। बाकी दोस्तों ये वीडियो इतने में ही हम ख़त्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये फीचर पसंद आया होगा और आप लोग telegram group और channel को ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। आगे भी आपको बहुत सारे नए फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे channel पर। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि जो भी एपीके आपको यहाँ पर नहीं मिलती हैं तो आप लोग सिंपल यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, सर्च बॉक्स में जाओ, जो भी एपीके मैं शेयर करता हूँ कभी भी आप लोग यहाँ पर जैसे कि सर्च करोगे, हमें कास्ट ऐप को यहाँ पर सर्च करना है तो आप सिंपल कास्ट लिखकर सर्च करोगे ना, ये डायरेक्टली आपको फाइल तक पहुँचा देता है सर्च बॉक्स। तो आप इस तरीके से भी सर्च कर सकते हो ग्रुप और channel के अंदर। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।